Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं। आज है डे 21 उत्तराखंड एमसीक्यू सीरीज़ का। कल हमने कवर किया था डे 20। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। यदि आप इस PDF को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको व्हाट्सएप ग्रुप लिंक मिल जाएगा, तब आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य की पंचायतों व वन पंचायतों में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही आंसर है, पचास प्रतिशत। उत्तराखंड राज्य की पंचायतों और वन पंचायतों पंचायतों और वन पंचायतों में महिलाओं के लिए पचास प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अगला है, हाइड्रो पावर इंस्टीट्यूट उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, टिहरी में। Hydro power institute Tehri Garhwal में स्थित है। अगला है, उत्तराखंड के किस शहर में आपदा न्यूनीकरण एवं प्रबंध केंद्र स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर है, देहरादून में। उत्तराखंड में जो देहरादून है, यानी उत्तराखंड की जो राजधानी है, वहाँ है आपका आपदा न्यूनीकरण एवं प्रबंध केंद्र। अगला है, कुमाऊं की लक्ष्मीबाई के नाम से किसे जाना जाता है? तो जिया रानी आपका इसमें सही आंसर है। कुमाऊं की लक्ष्मीबाई के नाम से जिया रानी प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही आंसर है। दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली डेली क्लासेस आप लोगों तक पहुंच सके। और यहाँ पे अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से किसे इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड के नाम से जाना जाता है? तो शिव प्रसाद डबराल आपका इसमें सही आंसर है। Option number B is right answer. Encyclopedia of Uttarakhand यानी शिव शिव प्रसाद डबराल चारण को जाना जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड के किस व्यक्ति को परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया है? मेजर शैतान सिंह, मेजर सोमनाथ शर्मा और मेजर अतुल अग्निहोत्री, और डी है ए और बी दोनों। तो जहाँ पे ऐसा ऑप्शन आए, आए, आता है तो आप समझ लीजिए कि वहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर आ जाएगा। यानी उत्तराखंड में जो व्यक्ति थे दो परमवीर चक्र विजेता जिनको सम्मानित किया गया था, तो वो थे मेजर शैतान सिंह और major Somnath Sharma. Option number D आपका सही आंसर होगा। अगला है, सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? वर्ष 1965 में, वर्ष 1966 में, वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में और वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, वर्ष 1968 में।
अगला है तारा रावत का संबंध किस खेल से है? तो तारा रावत का जो संबंध है वो है उनका क्रिकेट से। Okay, option number A is right answer. अगला है लैंसडाउन छावनी की स्थापना कब की गई थी? तो वो की गई थी आपकी पाँच मई अट्ठारह सौ सतासी। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। ये MCQs पिछले सीरीज़ में आया था, आप लोगों ने वहाँ पे भी इसको पढ़ा होगा। अगला है अरुण जखमोला का संबंध किस खेल से है? तो अरुण जखमोला का संबंध है वॉलीबॉल से। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। अगला है निम्न में से द दून स्कूल के संस्थापक कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री, सतीश रंजन दास, जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है the Satish Ranjan Das. Option number B आपका सही आंसर है। द दून स्कूल के संस्थापक थे सतीश रंजन दास। अगला है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे हम ऑप्शन पढ़ेंगे हिमालयन म्यूजियम ऋषिकेश, हिमालयन संग्रहालय उत्तरकाशी, लोक संस्कृति संग्रहालय भीमताल और मौलाराम संग्रहालय टिहरी गढ़वाल। तो आपका इसमें जो सही आंसर है यानी जो सुमेलित नहीं है वो है मौलाराम संग्रहालय टिहरी, यानी हिमालयन म्यूजियम आपका ऋषिकेश में है, हिमालयन संग्रहालय आपका उत्तरकाशी में है और लोक संस्कृति संग्रहालय भीमताल में है। तो मौलाराम संग्रहालय टिहरी में नहीं है, ये कहाँ है आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। अगला है आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान यानी एरीज उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो वो है आपका नैनीताल में। Option number B is right answer. अगला है wild life institute of India Uttarakhand के किस शहर में स्थित है? तो पिथौरागढ़ आपका इसमें सही आंसर आ जाएगा। Option number A is right answer. Wild life institute of India Pithoragarh में स्थित है। अगला है निम्न नामों व उपनामों में कौन सुमेलित नहीं है? हर्ष प्रसाद औली आज़ाद, श्रीधर किमोठी कुमाऊं का चाणक्य, बद्रीदत्त पांडे उत्तराखंड केसरी, हेमवंती नंदन बहुगुणा हिमपुत्र। तो इसमें जो सुमेलित नहीं है यानी सही आंसर है वो है हेमवंती नंदन बहुगुणा हिमपुत्र, यानी इनको जो हेमवंती नंदन बहुगुणा थे उनको हिमपुत्र के नाम से नहीं जाना जाता था। बाकी बद्रीदत्त पांडे को उत्तराखंड केसरी, श्रीधर किमोठी को कुमाऊं का चाणक्य, हर्ष प्रसाद औली को आज़ाद नाम से जाना जाता है। और हेमवंती नंदन बहुगुणा को किस नाम से जानते हैं मैंने आपको पहले बता रखा है, तो कमेंट सेक्शन को भर दीजिए, लिख दीजिए वहाँ।
अगला है, निम्न में से उत्तराखंड के गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इंद्रमणि बडोनी आपका सही आंसर है, option number B is right answer. Uttarakhand के जो गांधी के नाम से जानते हैं उन्हें वो हैं इंद्रमणि बडोनी जी। अगला है, निम्न में से किसका संबंध जोहार घाटी से है? तो डॉक्टर शेर सिंह पांगती आपका सही आंसर है। इनका जो संबंध है वो है जोहार घाटी से। अभी ये क्वेश्चन एक बार और आ गया, आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो इसके बारे में थोड़ा सा आप कमेंट्स कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी जस्ट बताया था कुछ क्वेश्चन पहले। अगला है, परिमार्जन का संबंध किस खेल से है? तो शतरंज आपका सही आंसर है, परिमार्जन का संबंध शतरंज से है। अब एक क्वेश्चन और आ गया यहाँ पे युग्म वाला, तो निम्न में से गलत युग्म का चयन कीजिए। चंद्रप्रभा एतवाल पर्वतारोही, उन्मुक्त चंद क्रिकेट, एकता बिष्ट क्रिकेट, बछेंद्री पाल निशानेबाजी। यानी कि जो चंद्रप्रभा एतवाल हैं वो है पर्वतारोही, और उन्मुक्त चंद है क्रिकेट में, एकता बिष्ट है क्रिकेट में, और बछेंद्री पाल क्या है निशानेबाजी में या क्रिकेट में या पर्वतारोही। कमेंट्स बॉक्स में आप बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, आज की क्लास अच्छी लगी होगी। तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो तैयारी कर रहे होंगे। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.